हमारी चैनल gyan vishesh को सब्सक्राइब करो और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकन दबाइए। नमस्कार दोस्तों, मैं ईश्वर सोलंकी और आप देख रहे हैं gyan vishesh.
दोस्तों, आज हम मरोड़ फली के फायदे के बारे में बात करेंगे। मरोड़ फली का वृक्ष मध्यम आकार का पाँच से छः फीट ऊंचा होता है। यूं तो ये सारे भारतवर्ष में पाया जाता है, लेकिन आजकल ये दुर्लभ हो चुका है। मरोड़ फली का वृक्ष अब दुर्लभ वनस्पतियों की सूची में आ चुका है। अब ये ज़्यादातर घने जंगलों में ही पाया जाता है। इस वृक्ष की शाखाएं जमीन की तरफ झुकी हुई होती है। इस वृक्ष की जो फलियां होती है ये मरोड़ वाली होने के कारण इसे मरोड़ फली से जानते हैं। वामार्थ फला और रंगलता इसका संस्कृत नाम है। हिंदी में मरोड़ फली से जानते हैं और मराठी में मरोड़ सिंह कहते हैं। इसका गुजराती नाम मरड़ा सिंह और लैटिन नाम Helicteres isora है। ayurveda के अनुसार मरोड़ फली मधुर, शीतल और बुद्धि को बढ़ाने वाली होती है। यह कफ कारक होती है और वीर्य को बढ़ाती है। यह बल बढ़ाने वाली, खून साफ करने वाली और खून की कमी को दूर करती है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि मरोड़ फली हमारे सेहत के लिए किस प्रकार से फायदेमंद होती है। इस वृक्ष की जड़ के चूर्ण को या इसकी जड़ को छाछ में घिसकर दो से तीन बार दिन में पीने से अतिसार मिटता है। इसके अलावा इसकी फलियों को पाँच से छः घंटे तक पानी में भिगोकर रखने के बाद छान कर पीने से रक्त अतिसार यानी खूनी अतिसार मिटता है। दोस्तों, ये कब्ज और गैस में भी बहुत फायदेमंद है। इसकी फलियों के चूर्ण को दो से तीन ग्राम की मात्रा में सुबह शाम दो से तीन बार लेने से कब्ज में आराम होता है, पेट दर्द मिटता है और गैस दूर होती है। इसके अलावा यह उल्टी बंद करने की कारगर औषधि है। इसके फलियों के चूर्ण को लगभग पाँच से छः ग्राम की मात्रा में लेकर शहद के साथ मिलाकर चावलों के धोवन के साथ पीने से उल्टी बंद होती है। दोस्तों, यह दस्त को भी मिटाती है। इसके लिए इसकी फलियों के चूर्ण या पाउडर को दस ग्राम की मात्रा में मिश्री मिलाकर घी के साथ सेवन करने से दस्त मिटता है। इसकी फलियों का चूर्ण तीन से चार ग्राम की मात्रा में घी और मिश्री के साथ मिलाकर खाने से पेट का दर्द दूर होता है। दोस्तों, ये औषधि डायबिटीज़ में भी लाभकारी है। इसकी छाल का काढ़ा बनाकर सुबह शाम पीने से डायबिटीज़ कंट्रोल में रहता है। इसकी छाल और फलियों का काढ़ा बनाकर सुबह शाम कुछ दिनों तक लगातार पीने से खून साफ हो जाता है। ये औषधि चर्म विकार में भी फायदेमंद है। इसकी जड़ को पानी के साथ घिसकर लेप बनाकर लगाने से फोड़े, फुंसी और चर्मी विकार मिटते हैं। इसके अलावा इसकी छाल और इसकी फलियों का पेस्ट बनाकर चेहरे पर लगाने से चेहरे के दाग धब्बे दूर होते हैं। तो दोस्तों, हम आशा करते हैं कि आज की ये जानकारी आपके जीवन में लाभकारी सिद्ध हो। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अभी सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे ये वीडियो उन लोगों तक पहुंच सके जिनको इसकी ज़रूरत है। धन्यवाद।